दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं बची हुई रोटी का इतना कुरकुरा, चटपटा व टेस्टी नाश्ता जिसे आप बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे और इसके लिए जानबूझकर रोटी बचाएंगे। ये इतने यमी व क्रंची होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने रात की बची हुई रोटी ली है, तीन रोटियां हैं। अब सबसे पहले हम एक रोटी लेंगे, इसे चॉपिंग बोर्ड या प्लेट के ऊपर रखेंगे और इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और चाकू की हेल्प से इसे पतला पतला काट लेंगे। आप चाहें तो इनको कैंची से भी काट सकते हैं, जैसे भी आपको आसान लगे। और काटने के बाद इनके लच्छों को अलग कर दीजिएगा और इनको थोड़ा तोड़ लीजिएगा, जिससे कि इनके लच्छे थोड़े छोटे-छोटे हो जाएं। इस तरह से सारी रोटियों को हमने काट ली है। इनको एक बॉल में निकाल लेंगे और इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से रोटी के लच्छों में टेस्ट आ जाएगा और ये चटपटी लगेंगी। अब स्प्रिंकल करते हुए एक से दो चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद इसमें हम डाल रहे हैं चार बड़े चम्मच अरारोट। अरारोट की जगह आप चावल का आटा या कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। इससे नाश्ता हमारा कुरकुरा बनेगा। और देखिए, पानी डालने से अरारोट लच्छों के ऊपर अच्छे से चिपक गए हैं और ये ड्राई भी हैं, तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। अब फिलिंग बनाने के लिए यहाँ पर हमने ली है चार उबले आलू। आलूओं को हम ग्रेट कर लेंगे। चाहे तो आप इन्हें हाथों से मैश करके भी ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा आलूओं के बड़े टुकड़े ना रहें। तो सारे आलूओं को हमने ग्रेट कर ली है। अब इसमें हम डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च और एक चम्मच हमने पिज्जा हर्ब्स ली है। इसकी जगह आप काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला पाउडर या गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर ली है और ये हमारा आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और आलू के मिश्रण से थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेकर इसे रोल कर लेंगे। आप चाहें तो इसके बॉल्स बना सकते हैं। मैंने इसे सिलेंडर का शेप दिया है और इसे थोड़ा चपटा कर लिया है। इस तरह से हम आलू के रोल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं और चीज़ी फ्लेवर देना चाहते हैं तो इसके लिए चीज़ क्यूब्स ले लीजिए। इनको पतला पतला लंबा लंबा काट लीजिए और इसे इसके बीच में रखिए और सभी तरफ से फोल्ड कर लीजिए।
और इसके रोल्स बना लीजिए। ऊपर से थोड़ा सा दबा दीजिएगा और इस तरह का रोल्स बनाकर तैयार कर लीजिएगा। इस तरह से सारे रोल्स हमने बना ली है। अब एक बाउल में हम लेंगे दो बड़े चम्मच मैदा। इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे मिला लेंगे। पहले थोड़ा पानी डालिएगा जिससे कि इनमें गुठलियाँ ना रहे, और मिलाने के बाद थोड़ा पानी और डाल दीजिएगा और इनका एक पतला घोल बनाकर तैयार कर लीजिएगा। देखिए इस तरह से। अब एक आलू का रोल लेंगे, इसे मैदे के घोल में डालेंगे और इसे अच्छे से डीप करने के बाद इसे निकाल लेंगे और इसे रोटी के लच्छों में डाल देंगे और लच्छों को इनके ऊपर अच्छे से लपेट लेंगे। लपेटने के बाद इनको मुट्ठी में दबाते हुए बराबर कर लीजिएगा और इसका रोल बनाकर तैयार कर लीजिएगा। मैदे के घोल पे रोटी के लच्छे अच्छे से चिपक जाते हैं और ये बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट लगते हैं। इस तरह से हमने सारे रोल बनाकर तैयार कर ली है और इनको हमने थोड़ा चपटा रखा है क्योंकि हम इनको सेलो फ्राई करेंगे। तो इसके लिए हमने पैन में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर ली है। इसमें एक एक करके ये रोल डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर फ्राई कर लेंगे। और जब ये एक तरफ से गोल्डन हो जाए तब हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। आलू पका हुआ है तो इनको फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और लच्छों के ऊपर अरारोट की परत है तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। और आप देख सकते हैं रोटी की एक एक लच्छे एकदम कुरकुरी सिक गई है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और बाकी बचे नाश्ते को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। आप इस नाश्ते को छोटी-मोटी पार्टी में या मेहमान आने पर भी बना सकते हैं, बच्चों के टिफिन में दे सकते हैं, सभी बहुत पसंद से खाएंगे और कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि ये बची हुई रोटी से बनी है। ये इतने क्रंची व टेस्टी लगते हैं, अंदर से सॉफ्ट बाहर से क्रिस्पी होते हैं। अक्सर घर में रोटी बच जाती है तो दोस्तों एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और रोज़ नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।